एक जंगल में बहुत बड़ा पेड़ था। उस पेड़ पर बहुत सारे कबूतर रहते थे। एक दिन एक शिकारी जंगल में आया। इतने सारे कबूतरों को देख उसने सोचा,
वाह, यहाँ तो अनेक कबूतर हैं। जाल बिछाकर उस पर अन्न के दाने बिखेर इन सबको पकड़ लेता हूँ।
पेड़ पर बैठे कबूतरों में से एक कबूतर की नज़र नीचे पड़े अन्न के दानों पर पड़ी। उसने सभी कबूतरों से कहा,
देखो, पेड़ के नीचे अन्न के कितने सारे दाने बिखरे पड़े हैं। आओ सब मिलकर खाते हैं।
सभी कबूतर दाने खाने के लिए पेड़ से नीचे उतर आए।
हाय, हम सब तो जाल में फंस गए, अब हम क्या करें?
सभी कबूतर शिकारी के डर से घबराने लगे। तब कबूतरों के राजा ने कहा,
घबराओ नहीं, मैं कोई उपाय सोचता हूँ।
कबूतरों का राजा जाल से निकलने का कोई उपाय सोचने लगा। फिर बोला,
क्यों ना हम सब एक साथ मिलकर अपनी पूरी शक्ति से इस जाल को ही लेकर उड़ जाएँ? कोशिश करो, शिकारी आने ही वाला है।
सभी कबूतरों ने अपनी पूरी शक्ति से उड़ने का प्रयास किया और वे जाल को लेकर उड़ गए। शिकारी देखता ही रह गया।
हाय मेरा जाल! हाय, ये कबूतर मेरा जाल लेकर उड़ गए।
वहीं कुछ दूरी पर ही एक खेत में कबूतर राजा का मित्र चूहा रहता था। कबूतर नीचे उतर गए और चूहे ने उनका जाल काट दिया।
धन्यवाद मित्र, आज हमने फिर से नया जीवन पा लिया।
तो बच्चों, देखा ना आपने कि एकता में कितनी शक्ति होती है। मिलकर काम करने से कोई भी काम आसान हो जाता है।